विधायक विपिन वानखेड़े आगर विधानसभा द्वारा बड़ौद नगर में निकाली गई तिरंगा यात्रा। चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस के अवसर पर क्षेत्रीय विधायक विपिन वानखेड़े द्वारा बड़ौद नगर में तिरंगा यात्रा का आयोजन किया गया। यात्रा दोपहर एक बजे कृषि उपज मंडी से प्रारंभ होकर सुभाष चौक होते हुए बस स्टैंड और सदर बाजार से गांधी चौक पहुंची, जहां पर यात्रा का समापन हुआ। सुबह से मौसम ने अपना मिजाज बदल लिया, लेकिन मौसम आम जन के उत्साह को नहीं बदल पाया। तिरंगा यात्रा में भारी संख्या में भीड़ पहुंची। नगर के लोगों द्वारा यात्रा पुष्प वर्षा से यात्रा का स्वागत किया। यात्रा में घोड़े पर सवार भारत माता, महापुरुष व वीरांगना बने नन्हे बच्चे आकर्षण का केंद्र रहा। समापन के पूर्व गांधी चौक में विधायक विपिन वानखेड़े ने कहा कि तिरंगा यात्रा कोई राजनीतिक यात्रा नहीं थी। हमने नगर में हर घर आमंत्रण पत्र देकर यात्रा में सम्मिलित होने का निमंत्रण दिया। सत्ताधारी पार्टी के नेताओं ने तंज कसते हुए विधायक ने शिवराज सरकार पर हमला करते हुए कहा कि सरकार से हर वर्ग प्रताड़ित है। किसान फसलों का दाम और खराब फसल का मुआवजा व बीमा के लिए परेशान है। युवा रोजगार के लिए सड़कों पर आंदोलित है। बहनों बेटियों पर अत्याचार लगातार बढ़ रहे हैं। सरकार ने सभी को प्रताड़ित कर लिया है। जनता आने वाले चुनाव में फिर कांग्रेस को चुनने जा रही है और कमलनाथ जी को मुख्यमंत्री बनाकर खुशहाल प्रदेश बनाने जा रही है। आगर मालवा से सोनू खान की रिपोर्ट।